असलामुलाइकूम स्टुटेंट्स अब हम नेक्स एक्सेसाइज 2.4 के साथ आए हैं हाजर हुए हैं तो इंशाला 2.4 करते हैं स्टुटेंट्स ये एक्सेसाइज बिल्कुल सिंपल से सबस्क्राइब रापर साइज है हमने इसमें करने वाला इतना कुछ खास नहीं है बस लाइट वाले नंबर होते हैं जिस तरह के वान मैं देखता हूं question number मैंने 1 देखा उसमें कहता है alpha beta आपने find करना है कहता है x square plus p of x x square plus p of x plus 7 कहता है q है equal कहता है 0 के है student सबसे पहले वो कहता है आपने find करना है alpha square plus beta square यहाँ पर मैं लिख देता हूँ find alpha square plus beta square तो यह हम पहले ही find कर क्या हुए है हमें तो सिर्फ sum चाहिए हमने लिखा a is equal to 1, b is equal to p और c is equal to student q लिख लिए हमने हमें लिखा कि sum is equal to है sum की value निकालते है जो कि alpha plus beta है और यह equal है minus b over a के तो alpha plus beta student यहाँ गया minus p over आगया 1 तो alpha plus beta is equal to हागया हमारे पास minus p के equal आगया इसके साथ student product निकाल लेते हैं जो कि alpha beta की शकल में है तो alpha beta c over a होता है तो यह आगया alpha beta c हमारे पास q है over 1 तो alpha beta student equal आगया हमारे पास q के equal आगया अब जब यह दो चीज़ें आजाती है तो आपको जो मर्जी कहें find करने को आप direct find करते जाते हैं जिस तरह किया से यह भी मैंने एक equation ली है उसका part 1 यह solve करने के लिए बोला है तो आप लिख सेते हैं now alpha plus beta का whole square as equal to alpha square plus beta square plus 2 alpha beta तो देखें alpha beta की value आपके पास मजूद है minus p तो आपने लिखा minus p का square as equal to alpha square plus beta square plus 2 और alpha beta की value student आपके पास है q तो यह q put किया यह आगया मेरे पास p square यह plus का इदर आएगा तो minus 2q as equal to आगया alpha square और यह आगया beta square यह student आपने find करना था इसके साथ यह question complete होता है next question है student हमारे पास equation यही है equation यही है alpha इसका यही है sum इसका यही है product इसकी यही है सिर्फ यह change करता जाएगा और हम find करते जाएगे जिस तरीके से अभी वो कह देगा आपको find करने के लिए next वो कहता है find आप करें alpha cube beta alpha cube beta find कर लें साथ में कहता है plus alpha beta का cube find कर लें तो आप इसे के लिएजिर लिख सकते है now alpha cube beta plus alpha beta का cube तो यह देखे alpha square beta square मैंने common निकाल लिया alpha और beta इसमें common निकाल लिया बाकि मेरे पास इसके साथ alpha square रहा गया और इसके साथ beta square रहा गया अभी हमें पता है आप equation 1 राख ले अब आप लिखे alpha plus beta का whole square अभी find किया था हमने इसको plus 2 alpha beta और देखें alpha plus beta मेरे पास है minus p minus p का whole square अजिकल यह आगया alpha square plus beta square plus 2 और यह आगया मेरे पास q हम देखते हैं यह plus का 2 है इदर आगे minus का हो जाएगा और यह आगया मेरे पास alpha square plus beta square आगया put in आप कहले 1 put in 1 गिया वो है मेरे पास जब मैं इसे करूँगा put करूँगा तो यह आजएगा मेरे पास alpha beta तो alpha beta का answer अभी हमने निकाला है वो q आजएगा वो आगया q और इसका answer यह आगया है यह आगया p square minus 2 q इसके साथ यह इसका answer आगया अच्छा students third one आप खुद करेंगे इसका इसके साथ यह complete करता हूँ next question लिखता हूँ next question student मेरे पास है कहता है 4x square minus 5x plus 6 is equal to 0 और सबसे पहले student हमें लिखा a is equal to 4, b is equal to minus 5 and c is equal to 6 अब हमने लिखा sum is equal to alpha plus beta जो के equal है minus b over a के तो alpha plus beta या क्या minus b की value minus 5 a मारे पास 4 alpha plus beta या गया 5 by 4 के equal आ गया student product निकालते हैं जो के alpha beta is equal to c over a होता है या आ गया alpha beta c की value 6 और a आ गया मेरे पास 4 आ गया students ये मेरे पास अगर cross करना तो कर सकते हैं ये cross हुआ तो alpha beta या आ गया मेरे पास 3 by 2 आ गया student जो मर्जी चीज़ दी हो आप find करते जाएंगे जिस तरह के उसने बोला है कि आप find करें 1 over alpha जिस तरह उसने बोला है 1 over alpha find करना है plus 1 over beta find करना है हमने यहां भी लिख सकते हैं now और इसे आप find कर लें या गया alpha beta या गया alpha plus beta तो देखे students alpha plus beta का answer आपके पास 5 by 4 है और alpha beta आपके पास 3 by 4 है अगर आप मजीद इसे असान जैला करना जाते हैं तो आप इसे ये ना भी करें तो तब भी ठीक है cancel नहीं करना जाते तो ना भी करें ये और असान हो जाता है इस तरह के देखें ये 6 by 4 है तो ये इससे cross कर दें आप direct ही और ये 5 by 6 आपका result आजएगा तो ये आगया 1 over alpha प्लस 1 over beta आगया आप students जैसे के वो हमें next question बोलता है values तो ये ही है ये ही दो value निकालनी है ये ही change करेगा ना हो करके आप change करते जाएं जैसे के question वो उसने change किया एक part ले ले लेते हैं कोई सा कहता है कि आप alpha square बीटा square निकाल ले जिस तरह के alpha square dividing by beta प्लस क्या देता है बीटा square over alpha ये चीज find करने के लिए बोलता है तो हमने एक ठीक है जी find कर लेते हैं इसका हमने lcm लिया तो alpha बीटा आगया ये आगया alpha का cube प्लस आगया beta का cube इसका name हमने 1 रख दिया also alpha plus beta का cube निकाल लेते हैं हम जानते हैं ये equal होता है alpha cube plus beta cube plus 3 alpha beta into alpha plus beta ये हमारे पास है alpha plus beta students उसने में दिया 5 by 4 5 by 4 का cube दिया हुआ है as equal to ये आगया alpha cube plus beta cube प्लस ये आगया 3 alpha beta 6 by 4 दिया हुआ है और alpha plus beta हमें 5 by 4 दिया हुआ है अब हम value दे रहे हैं तो ये आगया 125 ये आगया मेरे पास 64 ये आगया alpha square plus beta square plus ये मैंने इसे multiply किया 3 multiply 6 तो आप कर सकते हैं calculator से 3 multiply 6 और multiply student हमारे पास 5 है तो ये मारे पास 90 हो जाएगा ये आगया 90 plus रह जेगा beta cube अब students 16 और 64 का LCM करते हैं बास आप सानी से आप कर लें ये आगया 8, 2 and 8, 8 ये आगया 2, 1 जा 2, 4 ये आगया 2, 2 जा ये आगया 2, 1 जा 2, 2 जा 4, 2 जा 16 और 16 को 8 से multiply करते हैं ये आगया student हमारे पास 16 और साथ में है 64 LCM के लिए ये आगया 2, 8 and 2, 3 जा 2 ये आगया 2, 4 and 2, 16 ये आगया 2, 1 जा 2, 2 जा 4 ये आगया 8, 2, 1 जा 2 2, 4 जा 8 ये आगया 2, 2 जा ये आगया 2, 2 जा 4, 2 जा 8, 2 जा 16 2 जा 32, 2 जा 64 ये student 64 इसका LCM आ गया उपर बच गया 1, 2, 5 minus 2 बचता है 2 को जब मैं 4 बचता है 4 को जब 90 से multiply करूँगा 0 और ये आगया 36 तो ये आगया student alpha cube प्लस आगया मेरे पास beta cube यहाँ से मैं इसको raise कर लेता हूँ 360 में से 125 माइनस कर दिया मैंने 360, 125 तो ये आगया मेरे पास 235 माइनस का 235 डिवाइडिंग वाई 64 और जिक्कर दू आगया मेरे पास alpha cube प्लस आगया beta cube इसे put कर देता हूँ student में put in 1, 1 में मैंने put कर दिया जो के मेरे पास है alpha square over beta प्लस beta square over alpha अज़ इकल दू इसकी value माइनस 235 और 64 डिवाइडिंग वाई alpha बीटा जो के मेरे पास है 6 by 4 ये मेरे पास है इसे उल्टा लेते हैं यहाँ गया 235 64 multiply ये 4 उपर चला गया और ये 6 हमारे पास निचे आ गया तो multiply कर लेते हैं दोनों को हमने लिखा 235 multiply 4 ये आगया मेरे पास माइनस का 940 डिवाइडिंग वाई 64 को हम 64 multiply students हमारे पास 6 है ये आगया हमारे पास 384 आप इसे cancel करना चाहें तो direct भी कर सकते हैं तो ये हमारे पास है 940 division वाले बटन पर चले जाएं और साथ में मेरे पास है 384 तो ये हमारे पास direct cross होता नहीं है बलकिए point में answer आ रहा है तो आप direct फिर इस तरीके से cross कर लीजिएगा ये इसका result है अच्छा student ये हमारे पास complete हो गया कहता है lx का square plus mx plus n is equal to 0 कहता है ये चीज़ आपने find कर नहीं है हमने लिखा a is equal to l b is equal to m and c is equal to n पहले sum निकाल लेते हैं हमने कहा alpha plus beta ये होता है minus b over a के alpha plus beta b की value मेरे पास m है a मेरे पास l है ये मेरे पास sum निकलाया product निकालते है alpha beta जो के हमारे पास है c over a ये आगया c over a c की value student हमारे पास n है और ये हमारे पास l ये हमारे पास product भी निकलायी alpha beta निकलाया अब students हमने करना ये है same वैसे ही जो चीज find करने के लिए बोलता जाएं अब find करते जाएं इस तरह के वो कहता है alpha square dot of beta square plus कहता है alpha square साब में बोलता है beta square beta का cube alpha square and beta का cube alpha square beta cube plus alpha square and beta cube ये find करने के लिए बोला है student उसने हमने alpha square beta square common निकल लिया बाकि इसमें रहा गया मेरे पास student one plus student यहाँ पर alpha का cube है book में error है तो आप यहाँ पे cube कर लिजिएगा alpha square beta square निकल लिया यहाँ पे alpha रहा गया और यहाँ पर beta आ गया अब students हमारे पास alpha beta की value दी गई है n y l यहाँ गया उपर whole square alpha plus beta minus m over l यहाँ गया हमारे पास यहाँ गया n का square यहाँ गया l का square minus m over l यहाँ गया minus m n का square और यहाँ गया l का cube इसके साथ students यह question हमारे पास complete होता है इसका part 2 है, वो भी मैं करें देता हूँ, आपको, छोटा सा part 2 है, इधर से ही, question यही है, product यही find करनी है, सब कुछ यही है, सिर्फ आप now लिखें, हमने लिखा now, question है बास, 1 over alpha square, plus 1 over beta square, हमने alpha square, beta square, LCM ले लिया, यह बच गया, student मेरे पास, यहां से alpha square cancel, बलके उपर alpha square plus beta square ही आ जाएगा, तो हम सिर्फ also लिखेंगे, यह हम बेश्तर बार, प्रूफ कर चुके हैं, alpha plus beta का whole square, is equal to alpha square plus beta square plus 2 alpha beta, तो alpha beta की value हमने देखी, यह है, minus M over L का square, is equal to alpha square plus beta square plus 2, alpha beta N over L है, student, यह आगया, मेरे पास M square over L square, यह plus का 2 इदर आगया, minus 2, N dividing by L हो जाएगा, यहां से हमने इसका LCM ले लिया, LCM लूँगा, तो L square आ जाएगा, यहां पर बाच गया, मेरे पास M square, minus 2, N, L, और यह आगया, alpha square, साथ में आगया, plus beta square, इसे put कार देते हैं, student, equation 1 में जाके, हमने लिखा, put in 1, 1 में पूटगार देते हैं, आप इसे 1 का नाम दे लिजिए गा, 1 में पूटगार लेते हैं, वो आगया, हमारे पास alpha, beta का square जो है, अभी निकाला है, यह आगया, M square, minus 2, N, L, our student आगया, हमारे पास L, is equal to, और यह मारे पास, अल्ला आपका भूला करें, हमारे पास next alpha square, beta square, जो के है, N square over L square, यह student इसके साथ क्रोस हो जाएगा, और यह मेरे पास आजएगा, M का square minus 2, N, L, dividing by N का square, यह हमारे पास इसका result आजएगा, अच्छा, students, इसके साथ ही, हमारे यह चोटी सी exercise, जो के तीन question के उपर मुच्तमिल थी, complete हुई, इंशालला, next exercise 2.5 के साथ मिलेंगे, तब तक के लिए, लाह आफिज, दौाओं में याद रखिये, दौ यह हुआए झाओं में याह विए. झाल झाल